स्मार्ट नौकरी में आप सभी का स्वागत है। मैं Awnish kr. दोस्तों, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस जारी किया है और इस नोटिस के बारे में आप सभी को जानकारी दे देता हूं। स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, लेटेस्ट अपडेट्स आप सभी को मिलता रहेगा। तो फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने छह जुलाई को ये नोटिस जारी किया है, पब्लिक नोटिस। इस नोटिस में बताया है कि नीट एप्लीकेशन फॉर्म में किसी भी प्रकार का अगर आपको गलती है, एरर है, तो अब आप चेंज कर सकते हैं। पहले आप सभी को सिर्फ सेंटर चॉइस और कैंडिडेट पर्टिकुलर एप्लीकेशन फॉर्म में चेंज करने को मौका दिया गया था, लेकिन अब आप फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर में भी अब आप चेंज कर सकते हैं। फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर को भी आप चेंज कर सकते हैं अगर आपने गलत अपलोड किया है तो। और आप सभी को यह मौका पंद्रह जुलाई तक दिया गया है। चार जुलाई से लेकर पंद्रह जुलाई के बीच में आप इसमें करेक्शन कर सकते हैं। अगर JEE-MAINS के स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं तो JEE-MAINS वाले स्टूडेंट्स के लिए भी करेक्शन स्टार्ट कर दिया गया है। सेंटर चॉइस कर सकते हैं, फोटोग्राफ्स, सिग्नेचर में भी आप एरर जो भी है उसको सही कर सकते हैं। मतलब किसी भी प्रकार का अगर एप्लीकेशन फॉर्म में आपका एरर है उसको आप सुधार कर लें। आपको भी टाइम दिया गया है पंद्रह जुलाई तक। अब आई सी ए आर के एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में बता दूं, आई सी ए आर के जो स्टूडेंट्स एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप किए हैं तो आई सी ए आर में भी करेक्शन स्टार्ट हो गया है। अगर आपने कोई गलती किया है एप्लीकेशन फॉर्म में उसको आप सुधार कर लें। यहाँ देखिए पंद्रह जुलाई तक टाइम दिया गया है। तो नीट के स्टूडेंट्स, JEE-MAINS के स्टूडेंट्स और आई सी ए आर के स्टूडेंट्स, अगर कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म में आपने गलती किया है तो आप सुधार कर दें। बहुत सारे स्टूडेंट्स ये क्वेश्चंस पूछेंगे कि फोटोग्राफ्स पे हमने नाम और डेट नहीं दिया है, क्या देना जरूरी है? तो आप सभी को बता दूं कि एन टी ए ने जब प्रोस्पेक्टस जारी किया था उसमें बताया था कि नाम और डेट होना जरूरी है। तो आपने अभी तक अगर नहीं दिया है तो अब आपको मौका दिया गया है, अब आप दे सकते हैं। और मैं आप सभी को बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछेंगे कि डेट कब का देना है, तो डेट आप अभी का दे सकते हैं, आज का ही दे सकते हैं, कल का भी दे सकते हैं, दस दिन पहले का भी दे सकते हैं, लेकिन बाद का डेट नहीं देना है। मतलब आज डेट सात जुलाई है और दस जुलाई का डेट आप नहीं दे सकते हैं, ठीक है। तो आप बैक डेट में कभी भी दे सकते हैं। और किसी प्रकार का अपडेट्स अगर आपको चाहिए तो स्मार्ट नौकरी को सब्सक्राइब कर लें, Instagram को भी फॉलो कर लें, N T A updates link description में है, मैं आपको वहां भी अपडेट्स देता रहता हूं। Thanks for watching video.